जैहिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर जूनियर हाई स्कुल सायक अध्यापक भरती परिक्षा के लिए यहाँ पर आपको सामा निग्यान समसामाई घटना और तारकिक ज्यान से पूर्ण कॉस्चन आंसर कबर करेंगे तो वीडियो को आपके लिए पूरा देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करने बैल आइकन दबाए ओल पर क्लिक करने ताकि ओल वीडियो की नोडिपिकेशन आपके यहां तक सब से पहले चैनल करना है यहां पर आपके यह तीन विकल्प दिये गए हैं और इनके यहां पर आपके कूट भी दिये गए हैं कूट में आपके यहां पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा सी आनिकी आपके दूसरा और जो तीसरा यह जो विकल्प यह आपके दिये गए हैं यह सही आंसर होंगे ट्राफिक एंतम मेंच में अजिंक रहांड ने कप्तानी की थी और इस रंकला के तीसरे टेस्ट मेंच में महिला एंपायर केलेरी पोलो सेक ने ग्राउंड एंपायरिंग की भूमी का निभाई यह जो दो कथन है यह आपके यहाँ पर सही आंसर होंगे question number आपके यहाँ पर दो पूँचा है हाल ही में यान की जनवरी 2021 में जकार्ता में एस एएन सचवालाय में भारत के अंगली राजदूद की रूप में किसे निभाई किया गया है तो वह कौन है जिनको निभाई किया गया है तो आपके यहाँ पर question number दो का राइट आंसर है उप्च सभापती चुने गए है तो राजच सभा की उप्च सभापती कौन चुने गए है तो आपका राइट आंसर हरी बन से नारायन से हैं विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सभी आंसर है question number 4 आप से यहाँ पर पूँचा है कि हाल ही में आर्थिक मामलों की बंत्री समीति ने वत्पादन की ओसत लागत के 1.5 गुना के अनुरूप में किस फसल का जूनतम समर्थन मूल यानि की MSP बढ़ाया है तो आपका हैं पर सही आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर तो question number 4 का डी राइट आंसर है कोप्रा कोप्रा आपका सही आंसर होगा COVID-19 संक्रमन को रोकने के लिए बिस में सबसे वड़े टीका करन कारिकरम चला जाने के संदर में कौन सा कथन यहाँ पर सत्य आपको बताना है तो बताईए तो यहाँ पर question number 5 का सही आंसर है आपका ये कूट भी देगा है और भी आपका राइट आंसर है आनिके दूसरा और देखिए टीका करन के द्वारान COVID-19 सील्ड और COVID-19 मेंसे किसी एक टीके का दो डोज दिया जाएगा टीका करन के प्रिथम चल्ण में स्वस्त कर्मियों को टीके दिये जा रही यह जो है यह दो कथन जो थे आपके सही थे बिलकुल अंगला question क्या पूंचा है तो यहाँ पर पड़ किस अंदर में निम्न कथन में से कौन सा कथन यहाँ पर सत्त है तो आपके लिए यहाँ पर बताना है जो सत्त है तो आपका question number 6 का right answer विकल्प number D कूट दिये गए है एक दो तीन यानि की यह तीनों कथन जो दिये गए है वह सही है question number 7 क्या पूंचा है ब्राजील के गर्तक के डांक्टर के रूल ना रूजो को बर्स 2020 का गर्तक्यों का रामनुजन प्रोस्कार प्रदान क्या गया है एक प्रोस्कार प्रदान करता है तो यह है आपके लिए यहाँ पर बताना है question number 7 का right answer यहाँ पर क्या होगा तो भारत सरकार के विज्ञान और ना किया था पहली किसान रेल का परिचालन किन दो इस्तानों के बीच किया गया था यह आपको बताना है तो question number 8 का आपका जो सही answer है वह है आपका B यान की दियो लाली महराश्टे और दानापुर बिहार यह जो है आपका B यहाँ पर 8 का right answer हो कभी question number 9 आपसे पूचा है क्य से कौन सा कथन सत्य है सत्य कथन करना है question number 9 है और 9 का right answer है आपका विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा देखे यहाँ पर कूट भी देगा है विकल्प नंबर आपका B right answer है 9 का तो केबल 3 यान की इस बल का आदर सबाग की जीवन परियंते जीवन परियंत करतब इस पल का यह जो है आदर सबाग कमाना जाता है question number 10 पूशा हाली में किस देश ने साथवी जनगंडना का कारिपरारम क्या है यह question महत्यपूर्ण है साथवी जनगंडना का जो कारिपरारम क्या है भारत अमेरिका चीन या फिर अपरिका तो आपका सई आंसर होगा 10 का विकल्प नमबर यहाँ पर बी राइट आंसर है चीन राइट आंसर बिल्कुल सही चीन जन्हों ने बताया है उनका सही आंसर है question number 11 पूशा है असुक के प्रधान सिला लेखों में सबसे बड़ा सिला लेख है कौन सा है ग्यारवा बारवा तेरवा या फिर चवदवा question number 11 का राइट कौन है इस किताब की लेखक आपको यहाँ पर बताना है तुलसी दास, काली दास, सूर्दास या राइदास तो आपका यहाँ पर बारह का जो सही आंसर है बहे है आपका राइट आंसर बारह का विकल्प नमबर C आनी की काली दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा काली दा तो तेरह का आपका जो जाही आनसर है बहे आपका विकल्प नमबर C आनीकी अठारा सो सरी 1489 से 1517 इस्वी तक इनोंने भारत पर सासन किया है इनका सासन काल है सिकंदर लोधी जी का अंगले कॉस्चन बहे कौन सा इस्तान है जहां अन्तिम मुगल समराड बहादर साह जफर की ब्रत्तु ही थी बहे इस्थान बताना है बहे कौन सा इस्थान है तो आपका चवदह का जो सही आंसर है बहे विकल्प नमबर आपका यहां पर यह आनिकी रंगून निम्नमया से कौन सा सुमिलत नहीं है देखिए सुमिलत नहीं पूंचाए आपसे तो question नमबर 15 में बता देखिए बहे कौन सा सुमिलत नहीं है चार विकल्प आपका यहां पर दिये गए हैं और 15 आपका जो सही आंसर है बहे आपका राइट आंसर विकल्प नमबर C हुमायू नामा हुमायू आपका राइट आंसर है विकल्प नमबर C आपका सही आंसर होगा बिर्टिस आसन को भारस से उखाड फैकने के लिए इनमें से किसने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी, देखे बिर्टिस सासन को भारस से उखाड फैकने के लिए इनमें से किसने फ्रांसीसियों की मदद मांगी थी, तो 16 का राइट आंसर है आपका D आनिकी टीपू सुल्तान, टीपू सुल्त प्लान ने मदद पांगी थी कॉस्चन नमर 17 नमलिकत में असे कौन अबद की किर्षक आंदूलन का नीथा था देखिए अबद में जो किर्षक आंदूलन हुआ था इसमें नीथा थी तो कौन थे यह आपको 17 का आंसर बताना है तो बाबा राम चंद्र आपके हां पर सही आंस में बेटर्स बाइसराय थे ए ह्कौन थे अपको यहां पर बताना है और करजन आपका यह यहां पर B right answer होगा बिल्कुल सभी question number 20 क्या पूंचा क्या है तो देखे प्राचीन तमबेद कौन सा है तो यह तो भूत ही महत्वड question की प्राचीन तमबेद इनमें से कौन सा माना जाता है तो यहां पर question number 20 का A right answer रिगवेद यह जो है प्राचीन तमबेद माना जाता है बिल्कुल सभी भारत की सीमा है कितने देशों से लगती है यह question बताई है चार पांच साथ नौ चार विकल्प देगा है तो भारत की जो सीमा है यह कितने देशों से लगती है तो एक किसका प्रवाय को मापने के लिए निमन में से किसका व्यूग किया जाता है इन मेंसे बहे कौन सा है जिससे नदी के प्रवाय को मापने के लिए यह question number 23 है और right answer है विकल्प number B QC QC आपका यहां पर सही answer हुगा question number 24 क्या पूँचा गया है तो यहां पर दिया गया है question number 24 देखे यह रहा आपका question number 24 है क्या पूँचा है यहां पर पूँचा है कि बन खंड एक पिर्मुख पर्यावरन संसाधन है बन खंड जो है यह एक पिर्मुख के पर्यावरन संसाधन है भारत का कितना भूचेत्र बन खेत्र के अंतरगत आता है तो भूचेत्र बता दीजे भारत का जितना जो बन खेत्र और राइट आंसर है आपका यहां पर राइट आंसर होगा B यानि की ब्रह्म पुत्र घाटी में कॉस्चिन नमबर चब्बेस है बस 2015 भारत द्वारा अंटारिक टिका में इस्तापित अनुसंधान इस्टेशन का नाम क्या है तो यह जो है 2015 में भारत द्वारा अंटारिक टिका में इस्तापित अनुसंधान इस्टेशन का नाम पूँचा है चब्बेस का राइट आंसर है विकल्प नमबर D आनि की भारती भारती आपका सही आंसर होगा भारती सम्मिधान अपने नांगरोकों को खालिस्तान की समानिता का बचन देता है तो किस की समानिता का बचन देता है भारती सम्मिधान अपने नांगरोकों को 27 का राइट आंसर है आपका B हैसियत और आउसर हैसियत और आउसर की समानिता का बचन देता है तो जो राष्टपती होते हैं इनके द्वारा राज्यसवा में कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है तो जो राष्टपती होते हैं इनके द्वारा राज्यसवा में कितने सदस्यों को यह जो है नामित कर सकते हैं या इनके द्वारा किया जा सकता है नामित 10, 12, 22, 9 तो कि सदस्यों द्वारा निजी विदेयक बेस करने की सूचना अबदी क्या है 29 का राइट आंसर है एक यानि की एक मा है ये आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल सही question number 30 पूँचा है भारत के सम्मिधान में निमन में ऐसे किसके बुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है तो भारत का सम्मिधान जो है इसमें आपको बताने कि किसके बुद्ध अभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं दिया गया है तो 30 का राईट आंसर है आपका भी राजिके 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 र समिधान के पास अध्याद का राइट आण्सर है यानि कि भारत के समिधान के जो 123 है इसकी अनुसार राष्टपति की पास अध्याद escrita करने की सकती होती है question number आपका 33 पूंचा है गरीबी हटाओ का नारा जो है किस पंच बर्सी योजिना कालित में दिया गया था गरीबी हटाओ का नारा बताना है तो आपका 33 का सई आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर D आनिकी छटी पंच बर्सी योजिना 33 का D question number 34 दोहजार ग्यारा की जन गंडना रिपोर्ट की अनुसार ने मिलकेत में सीकिस राज्य में जन संक्या घनत तो सर्वा देखे right answer है आपका यहाँ पर 34 का जो सई आंसर है वह आपका विकल्प नंबर D आनिकी बिहार आपका सई आंसर होगा question number 35 है उत्तर प्रदेश में जो आसरा योजिना लागू की गई थी यह कब लागू की गई थी यह आपको यहाँ पर बताना है कब लागू की गई थी तो 35 का right answer है आपका D आनिकी 2013 2013 आपका यहाँ पर सई आंसर है विल्कुल सई right answer बताया है अंगले question क्या पूँचा है तो question number 36 आपका यह रहा आपकी screen पर question number 36 है निम्न में ऐसे किसे सांकीकी का जनक कहा जाता है यह question मत पूँण है सांकीकी का जो जनक कहा जाता है वै किसको कहा जाता है तो 36 का सई answer है आपका यहाँ पर विकल्प number A right answer होगा और A फिसर आपका सई answer है विकल्प number A आपका सई answer है बायू का लगबग कितना भाग oxygen है तो आपका यहाँ पर right answer क्या होगा question number 37 है सभी लोग वीडियो को like अबस्ते करते जाएं जोनों ने अभी तक वीडियो को like नहीं क्या है 37 का विकल्प number E आपका सही answer होगा चिपको आंदूलन संबंदित है चिपको आंदूलन जो है किस से संबंदित है question number 38 में आपके लिए बताना है चिपको आंदूलन किस से संबंदित है तो 38 का आपका right answer है यानि की पादप सर्रक्षण से विकल्प number E आपका सही answer है फ्लाई yes क्या है ये आपको बताना है question number 49 में फ्लाई yes क्या है तो 49 का आपका जो सही answer है बहे आपका विकल्प number C यानि की yes के लगूकण yes के लगूकण आपका right answer यहाँ पर होगा question number 40 पूँचा गया है क्या पूँचा है तो देख लेते हाल ही में जो है हाल ही में किस राज्ये ने चिडिया घरों एवन हिरन उद्ध्यानों में जंगली जानवरों के अधिगरण की योजना शुरू की है तो एक चालिस का right answer है विकल्प number आपका यहाँ पर B हरयाणा question number 41 है क्या पूँचा है B सर्पी घर्षन खालिस्तान होता है जो B सर्पी घर्षन होता है यहाँ पर question number 41 है right answer है आपका सीमित घर्षन से थोड़ा कम तो विकल्प number B आपका सही answer भारी पानी की खोच किसने की तो जो भारी पानी है इसकी जो खोच की थी question number 42 का right answer है यूरे किसने की थी यानि की विकल्प number D आपका right answer होगा question number 43 है माध्टपोल question है की हरे फलों को कृतिम धंग से पकानी है तो प्रियुक्त gas है भारी गैस कौन सी बहे gas है जो हरे फल जो रहते हैं इनको कृतिम धंग से पकानी के लिए उस gas का प्रियुक्त किया जाता है तो 43 का right answer है acetylene जो gas होती है इसका प्रियुक्त किया जाता है question number 44 पानी को सुद्ध कनी के लिए आम तोर पर इस्तिमाल किये जाने वाला रसाइनिक तरीका निम लिखित में ऐसे कौन सा है तो रसाइनिक तरीका पूंचा है आपसे यहाँ पर पानी को सुद्ध कनी के लिए तो 44 का आपका c right answer है यानि कि किलोरी नी करण आपका यहाँ पर right answer होगा किलोरी नी करण आपका right answer है question number 45 आपसे पूंचा है अस्पताल में निमने लिखित में ऐसे किस विवाग में cath lab होती है तो पह कौन सा विवाग है अस्पताल में पह कौन सा विवाग होता है जिसमें कैथलेब होती है तो 45 का आपका C right answer है कॉर्डियो लॉजी विभाग कॉर्डियो लॉजी विभाग जो होता है इसमें होता है कैथलेब कॉस्चन नमबर 40 क्या पूचा है पेनिसिलिन किस सूख्चमिजीव से प्राप्त होता है कॉस्चन नमबर 46 में आंसर बताना है तो 46 का D right answer है कबक आपका यहां पर इस प्राप्त होता है तो इस परकार अपने यहां पर कॉस्चन नमबर 47 क्या पूचा है देखें यहां पर 47, 48, 49, 50 यह चार कॉस्चन आपकी यहां पर क्या है reasoning से संबंदित आपकी यहां पर कॉस्चन पूचे गए हैं तो इनको छोड़ देते हैं तो इस परकार अपने यहां पर महत्तुपन कॉस्चन कंप्लीट है क्या असा लगा यह वीडियो आप कमेंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सस्क्र सब्सक्राइब अवस्सक्राइब तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद्ट